हेलो फ्रेंड्स, wipro के बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। देखो अगेन कई बार हमने wipro को डिस्कस किया है, कल भी वीडियो बनाई थी और एक एग्जाम्पल बता देता हूँ टीसीएस का। अच्छे रिजल्ट थे टीसीएस के, थोड़े से बिलो एक्सपेक्टेशन थे, लेकिन उसके बावजूद स्टॉक को छः परसेंट गिरा दिया। क्या हुआ, लोगों ने स्टॉक को इंट्राडे में ख़रीदा, बोले स्टॉक के रिजल्ट अच्छे हैं खरीद लेते हैं और भाई, इसमें प्रॉफिट बुक करेंगे। लेकिन ऑपरेटर ने भाई उन्हें पहले से ही पता है कि लोग क्या करने वाले हैं, रिटेल इन्वेस्टर क्या सोचते हैं, वहीं पर स्टॉक को गिरा दिया और लॉस बुक करने में मजबूर कर दिया रिटेल इन्वेस्टर को। और ये एक्टिविटी चलती रहती हैं और मैं आपको हमेशा से कहता हूँ रिजल्ट आने वाले हैं हों तो उससे एक दो दिन पहले भाई अवॉइड करो स्टॉक को ख़रीदने को। स्टॉक को ख़रीदने का टाइम होता है, जब खरीदेंगे स्टॉक नीचे पड़ा हुआ है, बिल्कुल भी लोग उसकी तरफ देख नहीं रहे हैं। हमने छः सौ तीस रुपये के आसपास wipro को भी कंसीडर किया था तो उस समय खरीदा जा सकता था। अब भाई अगर उसके बाद रिजल्ट के बाद you never know what will happen, तो क्या हो सकता है ये कोई नहीं कह सकता। आ, रिजल्ट बहुत अच्छे आने के बावजूद भी स्टॉक को गिरा देते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है रिजल्ट अच्छे नहीं आते हैं फिर भी स्टॉक को भगा देते हैं, तो ये चीज़ें चलती रहती हैं। और अगर उसमें ये है अगर भगा देते हैं तो अच्छी बात है, भाई हमने तो बहुत पहले ख़रीदा था, नीचे के प्राइस पे ख़रीदा था तो हमें कोई दिक्कत नहीं होती है। और अगर वहाँ से गिरा भी देते हैं तो हमने इतने नीचे प्राइस पे ख़रीदा होता है कि भाई हमें कोई दिक्कत नहीं होती वहाँ से। सेम स्ट्रेटजी wipro में है। wipro अभी बिल्कुल भी अवॉइड करो। आ, हो सकता है इसमें भाई बोनस आ जाए, हो सकता है इसमें डिविडेंड मिले, मे बी वो तो जब डिक्लेयर होगा तब पता चलेगा और क्या भी जो भी होगा वो तो पता ही चल जाएगा, कल रिजल्ट आएंगे जब। तो अभी के लिए एंट्री के लिए बिल्कुल ही अभी अवॉइड कर सकते हो। ऐसा नहीं कि भाई मुझे डिविडेंड चाहिए, मुझे बोनस चाहिए तो फिर मैं दो दिन पहले ख़रीद लेता हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। आएगा, नीचे गिरावट होगी तब देखेंगे, और उसकी भी डेट होती है तो वो भाई उस डेट को तक होना चाहिए भाई स्टॉक आपके पास में। तो ये चीज़ें हैं और इनके पीछे ज़्यादा नहीं जाऊंगा। फंडामेंटली देखो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है wipro, तो इसके बारे में ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है। पहले हमने इसको पाँच सौ बीस रुपये के आसपास ख़रीदा था यहाँ पे, उससे पहले यहाँ चार सौ रुपये के आसपास ख़रीदा था, तो कई बार इसमें ख़रीदारी कर चुके हैं। और आ, ऐसा नहीं है कि TradingBULL ने बता दिया तो छः सौ तीस रुपये से नीचे नहीं जाएगा। मे बी जैसे छः परसेंट की गिरावट सात परसेंट की टीसीएस में आ सकती है, तो wipro में भी रिजल्ट के बाद मे बी, मैं नहीं कह रहा हूँ आएगी, मैं ये भी नहीं कह रहा कि आ सकती है, लेकिन बैक ऑफ द माइंड सोच के रखना, अगर आएगी तो मैं क्या करूँगा। भाई मेरा तो सीधा सीधा सवाल है, मैं तो भाई ऐड करने वाला हूँ इस स्टॉक को, जितना गिरेगा उतना। छः सौ तीस पे एक डिप लगाऊंगा, छः सौ पे दूसरी डिप लगाऊंगा और तैयार बैठा हुआ हूँ, उससे नीचे जाएगा तो और डिप लगाऊंगा। तो ये तरीका है अच्छे स्टॉक को एक्युमुलेट करने का और आप कर सकते हैं जो मैंने बताई है तरीके उस तरीके से। बाकी आपकी मर्जी है, आप चाहें तो मोमेंटम चेस कर सकते हैं, आप चाहें तो रिजल्ट से पहले खरीद सकते हैं। आ, आप, आप भाई रिस्की हैं, आप, आप, आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं तो आप ले सकते हैं, वो आपकी मर्जी रही, आपका पैसा है। आरएसआई देखोगे थोड़ी सी वीक हुई है और यहाँ भी बाई सिग्नल बना बना नहीं है कहीं पे भी। तो मेरे जो व्यू थे मैंने आपको बता दिए, बाकी आपका पैसा आपकी मर्जी। अपने फाइनेंशियल एडवाइजर्स पूछ सकते हो, सुननी सबकी है करनी अपनी है। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो दोस्तों शेयर कर देना। जय हिंद दोस्तों।